नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। केरल की हादिया अब न माँ बाप के साथ रहेगी न अपने पति के साथ, बल्कि वो तमिलनाडु के सलेम में होम्योपैथिक कॉलेज के हॉस्टल में रहकर अपनी पढ़ाई पूरी करेगी और कॉलेज के डीन उसके गार्जियन होंगे। ये फैसला सोमवार को सर्वोच्च_न्यायालय ने दिया है। इससे पहले चली लंबी सुनवाई में हादिया से जब उसकी मर्जी पूछी गई थी तो उसने कहा था कि वो अपनी पढ़ाई पूरी करना चाहती है, लेकिन यह भी चाहती है कि उसकी पढ़ाई का खर्च राज्य सरकार नहीं बल्कि उसके पति उठाएं और उसके पति ही उसका गार्जियन रहें। मामले की सुनवाई कर रहे न्यायमूर्ति जस्टिस डी.वाई.चंद्रचूड़ ने इस पर कहा था कि मैं भी अपनी पत्नी का गार्जियन नहीं हूं, पत्नियां चल संपत्ति नहीं होती हैं। ये बात स्त्रियों के सम्मान के लिहाज से बहुत बड़ी है, खासकर तब जबकि समाज में यही माना जाता है कि महिलाओं को पहले पिता, फिर पति और बाद में पुत्र के संरक्षण में रहना चाहिए। लेकिन हादिया के मामले में सवाल ये नहीं है कि उसका गार्जियन कौन हो, सवाल तो ये है कि क्या उसे अपनी मर्जी का धर्म मानने और शादी करने का अधिकार है या नहीं है। अगर हादिया नाबालिग होती तो बेशक उसके माता-पिता की मर्जी चलती, लेकिन हादिया 24 बरस की है, फिर भी उसे इस्लाम कबूलने और एक मुस्लिम से शादी करने के मसले पर अदालत के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं। तमिलनाडु में पढ़ाई करते हुए 2016 में हादिया ने इस्लाम अपनाया था। उसके मुताबिक अपने साथ पढ़ने वाली दो मुस्लिम लड़कियों को देखकर उसने ये फैसला लिया था, जिसके बाद हादिया के पिता ने केरल की अदालत में मुकदमा दर्ज किया कि उनकी बेटी को जबरन मुस्लिम बनाया गया है और उनकी इच्छा के खिलाफ उसे पकड़कर रखा गया है। लेकिन हादिया का पक्ष सुनने के बाद अदालत ने उसे अपनी मर्जी से रहने की इजाज़त दी। इसके बाद अगस्त 2016 में हादिया के पिता फिर अदालत पहुंचे और दावा किया कि उनकी बेटी भारत से बाहर जा सकती है। इस दौरान हादिया की शादी हो चुकी थी और इस बार अदालत ने हादिया का विवाह खारिज करते हुए उसकी कस्टडी माता-पिता को सौंप दी। एक 24 साल की लड़की अगर अपना जीवन अपने तरीके से जीना चाहती है तो भारत का संविधान उसे इसकी इजाज़त देता है, लेकिन हादिया के मामले में ऐसा नहीं हुआ। उसकी इस शादी को लव जिहाद जैसा अशोभनीय नाम दिया गया और बीते कुछ समय से राजनीति और खबरों की दुनिया में इसे खूब भुनाया जा रहा है। जहां प्रेम होगा वहां संघर्ष या लड़ाई का क्या काम, लेकिन धर्म के नाम पर राजनीति करने वालों ने लव जिहाद का जुमला गढ़ लिया और यही प्रचलन में आ भी गया है। हादिया के पति शफीन के संबंध आईएस से होने के आरोप लगाए गए हैं। हादिया पर जबरन धर्म परिवर्तन का आरोप भी उसके पति पर लगा है। इस मामले की जांच एनआईए को अगस्त में सौंपी गई। एनआईए ने अदालत को बताया है कि उसका मानना है कि कुछ मामले ऐसे हैं जिनमें हिंदू महिलाओं को इस्लाम कबूल करने के लिए फुसलाया गया है, बहलाया गया है।
लेकिन अब तक इनका कोई पुख्ता सबूत पेश नहीं किया गया है। जहां तक शफीन पर लगे आरोपों का सवाल है, वे भी अभी तक सिद्ध नहीं हुए हैं। केरल हाईकोर्ट द्वारा शादी रद्द किए जाने के बाद शफीन ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी, जिसके बाद हादिया को अपने मां-बाप के संरक्षण से मुक्ति मिली है। लेकिन हादिया और शफीन के वैवाहिक जीवन पर अभी प्रश्न चिन्ह बरकरार है। अब देखना यह है कि देश की न्याय व्यवस्था हादिया के जीवन को उलझाने वाले सवालों का हल किस तरह निकालती है, कैसे एक वयस्क की निजी आज़ादी को बरकरार रखती है। क्या अदालत के फैसले से लव जिहाद या ऑनर किलिंग जैसी संकुचित अवधारणाएं कमजोर होंगी? सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर हादिया धर्म परिवर्तन से पहले अखिला न होकर अखिल होती, यानी लड़की न होकर लड़का होती, तो क्या तब भी इतनी ही राजनीति और इतना ही बवाल खड़ा होता? इन सवालों के जवाब ही हमारे भावी समाज की दशा और दिशा तय करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।